कि इतने बड़े इतने बड़े हैं कि अभी तक इनकी शादी भी नहीं हुई है और लड़ सर आपकी शादी नहीं हुई है?
नहीं अभी नहीं हुई।
अमरूद अमरूद तो ऐसे ही तोड़ लेते होंगे आपको आ?
और क्या मैं मैं
देख सकते हैं फिर कि वाह क्या बात वाह।
अमरूद वगैरह ये देखिए ऐसे तोड़ लेते हैं ऐसे।
<laughs> सीढ़ी उड़ी की ज़रूरत ही नहीं पड़ती होगी।
नहीं नहीं कुछ नहीं ये देखिए।
हाँ।
सब ऐसे ही मिल जाता है।
आप देख सकते हैं समाजवादी पार्टी का झंडा भी लगा हुआ है और अखिलेश यादव जी मुस्कुराते हुए नज़र आ रहे हैं और आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं आपको pratapgarh जिले से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. इस वक्त मेरी मौजूदगी है उत्तर प्रदेश के pratapgarh जिले में और मेरे सामने जो शख्स हैं वो पूरे भारत के सबसे बड़े शख्स हैं। इनकी लंबाई जो है 8.2 फीट है, पूरे देश के सबसे बड़े शख्स हैं। और आपको बता दूं कि ये सबसे बड़े नेता है, यानी कि विश्व के सबसे बड़े नेता हैं। समाजवादी पार्टी भी ज्वाइन कर चुके हैं। आप देख सकते हैं मैं चेयर पे खड़ा हूं, आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि कितना इसका बारजा होगा। अभी ये छू सकते हैं हाथों से। क्यों सर, आप इसको हाथों से छू सकते हैं?
नहीं बार्जा तो नहीं छू सकते लेकिन ये बल्ब वगैरह छू सकते हैं देखिए आइए।
अच्छा, बल्ब छू सकते हैं, देख सकते हैं किस तरह से। क्या बात है सर, वाह।
ये देखिए ये देखिए।
कहते हैं ना कि कोई मोटा होने के लिए जाना जाता है तो कोई पतला होने के लिए जाना जाता है और कोई छोटा होने के लिए जाना जाता है। तो धर्मेंद्र सिंह ऐसे शख्स हैं जो सबसे लंबे होने के लिए जाने जाते हैं। यह लंबाई इनके लिए एक वरदान की तरह भी है कि इनको पूरा देश और पूरा विश्व जानता है, लेकिन एक तरफ अभिशाप ये भी है कि इतने बड़े इतने बड़े हैं कि अभी तक इनकी शादी भी नहीं हुई है और लड़ सर आपकी शादी नहीं हुई है?
नहीं अभी नहीं हुई है।
क्या कारण रहा है?
कोई कारण नहीं मैंने किया नहीं।
हम्म ऐसा नहीं हुआ कि लंबाई उम्बाई देख के ऐसा कुछ लड़की उड़की ना मिली हो लंबी उम्बी?
हाँ। नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। मैंने शादी नहीं किया।
हाँ,
समाज सेवा करने का विचार है वही करूँगा।
अभी हाल में ही आपने समाजवादी पार्टी ज्वाइन किया है।
नहीं दो दो हज़ार इक्कीस में मैंने ज्वाइन किया।
हाँ, 2021 में जब आप ज्वाइन करने गए थे तो आपकी जो फोटो सोशल मीडिया पे काफी तेजी से वायरल हुई।
हम्म हम्म।
अखिलेश यादव सिर्फ यहीं तक आ रहे थे, जो सबसे लंबे थे आप ही वहां पे दिख रहे थे।
हाँ अखिलेश यादव तो भाई थोड़ा सा लंबाई उनकी कम है तो छोटे लगेंगे ही।
हम्म। अच्छा, घर और में घर और में जाने के लिए भी आपको दिक्कत होता होगा।
लेकिन लेकिन जितने छोटे हैं उतने ही महान व्यक्तित्व के धनी हैं वो, बहुत सरल स्वभाव के आदमी हैं और सबके साथ चलने वाले व्यक्ति हैं। सबका हेल्प करते हैं, सबकी मदद करते हैं और उनके पास कोई जात पात का भेदभाव नहीं है।
आपने समाजवादी पार्टी ही क्यों ज्वाइन की, ऐसा कुछ कारण रहा?
बस वही अखिलेश जी के विचारों को देखते हुए मैंने समाजवादी पार्टी ज्वाइन की और उनकी जो है कार्यशैली और लोगों का सम्मान देना उनका खास एक नज़रिया है, जिससे मैंने समाजवादी पार्टी ज्वाइन की और जहाँ पे सम्मान मिले वहीं भी जाना चाहिए।
अच्छा सर, आपको घर और में जाने में भी तकलीफें होती होंगी थोड़ा अच्छा।
बिल्कुल बिल्कुल, घर घर में जाने में दिक्कत होती है, क्योंकि हमारे नाप का कोई दरवाज़ा नहीं है और हमारे नाप की कोई गाड़ी नहीं है।
हाँ हाँ।
आप देख ही सकते हैं ये दरवाज़ा है, मैं दरवाजे से ऊपर हूँ। तो
अच्छा, ये कपड़े उपड़े कहाँ से सिलवाते हो, तो बड़ी दिक्कत होती होगी।
तो टेलर सिलते हैं, लेकिन जो है बड़ी आ, मुश्किल से जो है उनको नाप जोख लेना पड़ता है और वो भी ऐसे आप तरह स्टूल पे खड़े होकर नाप जोख लेते हैं और जूता वगैरह भी ऐसे कोई स्पेशल ही कोई बना पाता है।
हम्म, हम्म। सब कुछ आपके लिए स्पेशल बनता है।
जी जी बिल्कुल, सब कुछ स्पेशल बनता है हमारे लिए।
तो अब दरवाजे जो है वो लंबे हो रहे होंगे अपने, जो नए बन रहे होंगे आपके घर के।
हाँ, मेरा घर पीछे से टूट रहा है, बन रहा है, तो वो नया हो रहा है, तो उसमें अपने हिसाब से मैं थोड़ा सा गेट करवाऊंगा।
हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा, जैसे, अ, कहीं डॉक्टर वॉक्टर को दिखाना होता होगा, कुछ इस तरह की परेशानी आई होंगी कुछ,
<laughs> कैसे मतलब?
मतलब कि डॉक्टर के यहाँ जाते होंगे क- कभी इलाज उलाज करवाने।
नहीं तो डॉक्टर के यहाँ हम नहीं जाते हैं ज़्यादा, भगवान कृपा ऐसी है।
हम्म, हम्म,
और डॉक्टर हमको, हम अगर हमें कोई ऐसी दिक्कत होती है डॉक्टर स्वयं बुलाते हैं, वो भी अच्छे डॉक्टर।
हम्म, हम्म। अच्छा, इस कार और में कैसे बैठते हैं थोड़ा बताएंगे सर?
कार बैठते हैं, छोटी है, बस आगे पीछे करके थोड़ा सा बैठ जाते हैं।
हाँ हाँ।
और तो गाड़ी तो हमारे लिए कोई बनी नहीं है, सब बड़ी छोटी हो या बड़ी,
आपके लिए कोई गाड़ी ही नहीं बनी है,
हमारे लिए कोई गाड़ी नहीं बनी है, ना बाइक बनी है।
ना कोई गाड़ी बनी है, ना कोई बाइक बनी है, ना कोई घर का दरवाजा बना है।
क्योंकि नहीं भाई, एक नॉर्मल घर का दरवाज़ा हमारे पिताजी जो बनवा गए हैं वही अभी है और टूट रहा है पीछे से, तो अपने हिसाब से देख लेंगे, लेकिन गाड़ी कहाँ से, गाड़ी थोड़ी वो कंपनी थोड़ी बनवा लेंगे।
हम्म, हम्म।
लेकिन हाँ, कोई ऐसी कंपनी है जो मॉडिफाई हमारे लिए कर सकती है गाड़ी, हमें अलग स्पेस देकर गाड़ी को बनाकर हमारे लिए बढ़िया कर सकती है।
एक बार दरवाजे पर हम ले चलेंगे सर को, देखेंगे किस तरह से जो दरवाजा है कितना छोटा पड़ता है सर के लिए। देख सकते हैं अभी हम इसमें आसानी से जा सकते हैं, लेकिन अभी सर को देखिएगा, धर्मेंद्र सिंह जी को देखिएगा, कभी किस तरह से घुसते हैं।
ये देखिए, इसके लिए जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं उत्तर प्रदेश के pratapgarh जिले से देश के सबसे लंबे आदमी के, देख सकते हैं।
ये सब टूट रहा है अभी, ये सब टूट रहा है अभी, बाद में ये सब बनेगा।
हाँ हाँ, अभी ये सब टूट रहा है।
जी जी चलिए।
देख सकते हैं किस तरह से हम आपको लगातार तस्वीरें दिखा रहे हैं उत्तर प्रदेश के pratapgarh जिले से धर्मेंद्र सिंह के, जो सबसे बड़े नेता हैं, विश्व के सबसे बड़े नेता हैं, समाजवादी पार्टी भी ज्वाइन कर लिए हैं। अ, तो सर आ, आगे जैसे कि क्या तैयारियां हैं, चुनाव उनाव कुछ लड़ने की तैयारी है क्या?
हाँ, मैं जो है 2023 में जो है नगर निगम लखनऊ से मैं पार्षद प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ रहा हूँ।
अच्छा, चुनाव लड़ रहे हैं आप वहाँ से?
और समाजवादी पार्टी के टिकट से।
हाँ।
और माननीय अखिलेश यादव जी ने मुझे आश्वासन दिया है कि हम आपको टिकट देंगे।
अच्छा, आश्वासन मिल चुका है।
हाँ हाँ।
क्या कुछ मुद्दे रहेंगे विकास के, क्या कुछ रहेगा कि क्या करेंगे लखनऊ वासियों के लिए वहाँ पे?
देखिए, सबसे पहला काम जो हमारे गरीब लोग हैं उनके पास हर तरह की सुविधाएं नहीं पहुंच पाती हैं, तो मेरा प्राथमिक उद्देश्य यही रहेगा कि मैं जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ रहा हूं वहाँ लोगों को किसी प्रकार की समस्याएं नहीं होनी चाहिए। सड़क हो, पानी हो, बिजली हो, और जो गरीब बच्चे हैं उनकी शिक्षा का प्रबंध मैं ही भी करूँगा, उनके खेल कूद का प्रबंध करूँगा और वहाँ पे उनको एक नए जीवन जीने का तरीका सिखाऊंगा।
सब थोड़ा बाहर आइएगा। और चुनाव की तैयारियां किस तरह से कर रहे हैं आप? चुनाव की तैयारियां?
चुनाव की तैयारी मैं अपने प्रचार से कर रहा हूँ और वहाँ क्षेत्र में होर्डिंग वगैरह लगवा दिया हूँ, पोस्टर वगैरह चिपकवा दिया हूँ और थोड़ा हमें काम था इसलिए pratapgarh अपने घर आया हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। अभी आप pratapgarh में हैं, तो जब आप निकलते होंगे जैसे कि कहीं टूरिस्ट प्लेस पे, आ, क-, कहीं अंग्रेज आपको देखते होंगे, कभी कुछ ऐसा हुआ को आपको अचानक से देख करके रुक जाते हो, सेल्फी लेने लगते हो, फोटो लेने लगते हो, ऐसा होता है?
देखिए, ऐसा है, हमें कोई भी देख के रोक सकता है और फिर सेल्फी लेने के लिए दौड़ सकता है, क्योंकि ईश्वर ने हमको ऐसी जो है लंबाई दी है तो हर हर कोई आकर्षित होता है और हर कोई जो है हमसे जो है बात करने के लिए प्रेरित मतलब होता है कि हम बात करें हमसे, और फ़ोटो लेने के लिए जो है भी काफ़ी उनको जो है इच्छा रहती है कि मैं इनके साथ एक सेल्फी ले लूँ।
आ, कभी ऐसा हुआ कि अचानक से ऐसा मोमेंट आया कि आपको क्या-क्या दिक्कतें आती हों कि मतलब कि ये मेरे लिए अभिशाप बन गया है, मुझे दिक्कत ही दिक्कत है, मैं कैसा लंबा हो गया?
नहीं, ये वो ये ये देखिए, ऐसा ये वर्ड ही गलत है।
हम्म, हम्म।
अब साफ मतलब कोई ऐसी चीज़ होती नहीं है।
जी जी।
अगर भगवान ने सबको जो है जीवन दिया है तो हर आदमी को अपने जीवन जीने का तरीका है। और मैं बिल्कुल नॉर्मल लाइफ जी रहा हूँ, फर्स्ट क्लास, उसमें कोई प्रॉब्लम्स और डिफ़िकल्ट की कोई समझ वो ही नहीं है, जगह ही नहीं है।
जी जी।
कि मतलब कि जैसा भी भगवान। अच्छा, लंबाई आपकी अचानक से सर बढ़ी थी कि या कुछ ऐसे ही बढ़ती गई थी?
नहीं, ऐसा नहीं है कुछ, ऐसा नहीं है कि एकाएक सब बढ़ जाए, ऐसा कुछ सिस्टम में नहीं है, जो नेचर में है वही नेचुरल तरीके से बढ़े सब।
हाँ हाँ। हम्म, हम्म। उम्र कितनी होगी सर आपकी?
हमारी एज जो है सैंतालीस साल है करीब।
सैतालीस साल है। तो देख सकते हैं धर्मेंद्र सिंह जी हैं जो pratapgarh जिले के हैं और समाजवादी पार्टी के नेता हैं और देश के सबसे लंबे शख्स हैं और विश्व के सबसे बड़े नेता। अभी एक दो साल पहले, दो दो साल हो गया सर आप अखिलेश यादव जी से मिलने गए थे ज्वाइन।
हाँ हाँ, दो साल हो गए, दो साल।
अमरूद अमरूद तो ऐसे ही तोड़ लेते होंगे आपको।
और क्या, मैं मैं
आ? देख सकते हैं फिर कि वाह क्या बात है, वाह।
अमरूद वगैरह ये देखिए ऐसे तोड़ लेते हैं ऐसे।
<laughs> सीढ़ी उड़ी की जरूरत ही नहीं पड़ती होगी।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, ये देखिए सब ऐसे ही मिल जाता है।
हाँ, थोड़ा गाड़ी में बैठेंगे सर, देखेंगे कैसे आप बैठते हैं थोड़ा सा, एक एक मिनट।
चलिए तो
तो देख सकते हैं हम वो सारी तस्वीरें दिखाएंगे, दिनचर्या भी दिखाएंगे धर्मेंद्र सिंह जी का कि मतलब किस तरह से इस छोटी सी गाड़ी में खुद को एडजस्ट करते हैं। देख सकते हैं ये वही यही गाड़ी है धर्मेंद्र सिंह जी की। आप देख सकते हैं समाजवादी पार्टी का झंडा भी लगा हुआ है और अखिलेश यादव जी मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। और आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं आपको pratapgarh जिले से। देख सकते हैं अभी अभी गेट को सर खोल रहे हैं, देख सकते हैं किस तरह से एडजस्ट करते हैं खुद को। क्या बात है। अच्छा, डायरेक्ट डायरेक्ट आप नहीं बैठ सकते सर?
नहीं, डायरेक्ट नहीं बैठ।
देख सकते हैं किस तरह से आ, जो नॉर्मल इंसान होता है, नॉर्मल हम लोगों जैसा नहीं बैठ सकते सर, लेकिन देख सकते हैं ये सीधी तस्वीरें देखिए। इसको खोलिएगा सर थोड़ा, एक मिनट तो एक सेकंड के लिए। तो देख सकते हैं किस तरह से। अच्छा, सीट उट आप तोड़ के रखते हैं सर?
हाँ, सीट पूरी तोड़ के रखते हैं और एकदम पीछे करके रखते हैं।
अच्छा, जो दिनचर्या होती है मतलब कि कहाँ कहाँ, मतलब कितनी दूर आते जाते हैं आप? बाइक कोई आप ही चलाते हैं कि कोई और चलाता है गाड़ी?
नहीं, गाड़ी हम नहीं चलाते हैं, ड्राइवर चलाता है हमारा।
गाड़ी ड्राइवर चलाता है।
हम्म।
कभी आपने चलाने का प्रयास किया कभी कुछ ऐसा?
हाँ, थोड़ा थोड़ा बहुत दूर चला लेते हैं हम। हाँ, थोड़ी बहुत दूर चला लेते हैं।
थोड़ा दूर बहुत। तो दे, देख सकते हैं किस तरह से धर्मेंद्र सिंह जी का दिनचर्या है और कुछ भी मतलब कि सीढ़ी की जरूरत नहीं पड़ती है, आ, आसानी के से सब कुछ पा जाते हैं और गाड़ी में किस तरह से बैठते हैं सारा कुछ हम आपको pratapgarh जिले से एक्सक्लूसिव दिखा रहे हैं।
जी जी।
आप बताइएगा कि आपको देश के सबसे लंबे व्यक्ति का इंटरव्यू कैसा लगा, हमें लाइक कमेंट और शेयर करके जरूर बताइएगा। प्रमोद गुप्ता, J Bharat, pratapgarh.